N T A U G C NET यानी Nimi G net. Download it on Google Play Store.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net Pro पे। दोस्तों आज मैं आपको N T A U G C NET के अंदर दुनिया का सबसे आसान क्वेश्चन दिखाने वाला हूं और ये ऐसा क्वेश्चन है दोस्तों, पांचवीं क्लास का बच्चा भी इसको बिल्कुल आसानी से कर सकता है। आप यकीन नहीं करेंगे कि ugc NET के अंदर इतना आसान क्वेश्चन भी आ सकता है और बिल्कुल आसान है, इसको समझना भी बिल्कुल आसान है। मैं जैसा मैंने कहा ना कि इसको पांचवीं क्लास का बच्चा भी बिल्कुल आसानी से कर सकता है। एक छोटी सी ट्रिक आपको यूज करनी है और सबसे बड़ी खास बात पता है क्या है, ये हर साल आता है, ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम के अंदर पूछा ही पूछा जाता है nta ugc net के अंदर। और मैं अभी आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं कि किस तरह से ये क्वेश्चन हमारे एग्जाम के अंदर आया है और क्या ट्रिक हमें यूज करनी है उसको करने के लिए। और बिल्कुल आसान क्वेश्चन है दोस्तों, और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और धमाकेदार ये होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आपको नेट और जेआरएफ चाहिए तो हमारा Paid Course जरूर ज्वाइन कीजिए। इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं, नंबर एक 2022 के न्यू अपडेटेड नोट्स देंगे। नंबर दो 2012 से लेकर 2020 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर Hindi-English में देंगे। नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेकर 2020 तक सभी शिफ्ट के यूनिट वाइज क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको यूनिट वाइज के अलावा आपको Sub Topic Wise Questions भी देंगे। आज तक जैसे जो भी टाइप ऑफ Research से क्वेश्चन आ चुके हैं वो अलग है, हाइपोथेसिस के अलग है, टाइप ऑफ कम्युनिकेशन से जो भी क्वेश्चन आ चुके हैं वो अलग है, यानी कि Sub Topic Wise Questions भी आपको मिलने वाले हैं। नंबर पांच पे दोस्तों हम आपको All 10 Units की एड फ्री वीडियोस देने वाले हैं। इसके अलावा भी आपको Paid Course में बहुत कुछ मिलने वाला है। हम आपको मैथ और डीआई के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ये बताएंगे कि ऐसे कौन से क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम के अंदर रिपीट होते हैं। तो दोस्तों देर किस बात की, अभी ज्वाइन कीजिए हमारा Paid Course, क्योंकि Nimi g net है तो जेआरएफ है।
ये देखिए दोस्तों, ये हमने nta ugc net Logical Reasoning की 2012 से लेके 2020 तक, दोस्तों 2020 तक हमने पीडीएफ बना रखी है। इसके अंदर 2012 से लेके 2020 तक सभी क्वेश्चन हमने यूनिट वाइज अलग-अलग किए हुए हैं। तो चलिए मैं आपको वो क्वेश्चन दिखाता हूं जो हमारा एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा बार रिपीट हुआ है। हमारा वो क्वेश्चन है एनालॉजिकल रीजनिंग से रिलेटेड है, सादृश्यता मूलक से वो हमारा क्वेश्चन है और वह वो मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरह से हमारा रिपीट हुआ है और हमें उसमें क्या चीज़ ध्यान रखनी है। ये मैं आपको दिखाता हूं। ये देखिए, ये हमारा क्वेश्चन है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर, ये देखिए दिसंबर 2013 का क्वेश्चन पेपर है और इसके अंदर ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे Hindi-English दोनों में मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। ये देखिए, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 14 है। इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है कि शनि और मंगल ग्रह दोनों पृथ्वी की तरह ही ग्रह है। शनि और जो मंगल है वो दोनों के दोनों पृथ्वी की तरह ग्रह है। यहाँ पे क्या इन्होंने कंपैरिजन किया हुआ, एक दूसरे के साथ कंपैरिजन करके दिखाया हुआ है, समानता इन्होंने यहाँ पे बताई है। तो जहाँ पे समानता करेंगे, जहाँ पे कंपैरिजन करेंगे दो चीजों का, तो वहां पे क्या होगा, हमारा सादृश्यता मूलक हमारा आंसर हो जाएगा।
देखिए जहां पे हमें कंपैरिजन किया हुआ दिखाई दे, जहां पे कुछ समानता दिखाई दे दो चीजों के बीच में, तो वहां पे हमारा जो आंसर आएगा दोस्तों वो हमारा आएगा सादृश्यता मूलक हमारा आंसर आएगा। और इंग्लिश में भी मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। Saturn and Mars are planet like the earth, यानी कि ये दोनों के दोनों प्लेनेट क्या है, पृथ्वी की तरह ही ग्रह है। यहाँ पे इन्होंने कंपैरिजन किया हुआ, समानता यहाँ पे इन्होंने दिखाई हुई है। तो इसका आंसर यहाँ पे क्या आ गया दोस्तों, आंसर नंबर थ्री एनालॉजिकल इसका आंसर आ गया। और अब ये देखिए ये क्वेश्चन किस तरह से हमारा रिपीट हुआ है, क्या चीज हमें ध्यान में रखनी है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और जो आगे जो क्वेश्चन आया हमारा, ये देखिए ये हमारा जून 2014 के अंदर क्वेश्चन आया है और इसमें इन्होंने क्या कहा है, जिस प्रकार किसी सेना को छोटी छोटी टुकड़ियों में बांटने से सेना की शक्ति क्षीण हो जाती है, उसी प्रकार, अब देखिए इसने कहा है कि जिस प्रकार किसी सेना को छोटी छोटी टुकड़ियों में बांटने से सेना की शक्ति क्षीण हो जाती है, उसी प्रकार किसी हीरे को छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया जाए तो उसके मूल्य में ह्रास हो जाता है, यानी कि मूल्य में कमी आ जाती है। तो यहाँ पे क्या किया है, सेना की टुकड़ी और जो हीरा है इन दोनों के अंदर कंपैरिजन किया हुआ है, इन दोनों के अंदर समानता दिखाने की कोशिश की गई है। तो यहाँ पे भी इसका आंसर आप देख सकते हैं, आंसर ए इन्होंने दिया है, सादृश्यता मूलक इसका आंसर दिया है। और दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखना, हो सकता है आप ये कहें कि ये वीडियो तो सर हमने देखी हुई है, हमने जो पहले वीडियो बनाई थी वो एक साल पहले बनाई थी, ये वीडियो आज मैं बना रहा हूँ दो हज़ार बीस के अंदर, फरवरी दो हज़ार बीस में ये बना रहा हूँ। तो इसके अंदर मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से बताने वाला हूं कि 2020 में किस तरह से क्वेश्चन में बदलाव आया है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पूरा देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। चलिए आगे मैं आपको यही क्वेश्चन इंग्लिश में भी दिखा देता हूं ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। ये देखिए, if a large diamond is cut up into little bits it lose its value just as a army is divided up into small unit। यहाँ पे भी इन्होंने क्या है कि कंपैरिजन किया हुआ है और इसका आंसर देखिए, आंसर इन्होंने क्या दिया, ए दिया, और ए इसका आंसर क्या है हमारा एनालॉजिकल आंसर यहाँ पे है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब ये देखिए जून 2015 के अंदर देखिए तीन साल हो गए, तीन साल, तेरह में भी आया, चौदह में भी आया, पंद्रह में भी आया, ठीक है। आगे बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, आगे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अब ये देखिए यहाँ पे जून 2015 के अंदर कैसे क्वेश्चन आया है, बेहतर शिक्षा का लाभ उठाकर किसी आदमी का अपने को स्त्री से अधिक बुद्धिमान मानना इसी प्रकार है जैसे कि, ये देखिए इसी प्रकार है जैसे कि एक हाथ बंधे हुए व्यक्ति को पीटकर किसी आदमी द्वारा अपने को साहसी बताना। ठीक है, तो यहाँ पे भी क्या है, इन्होंने कंपैरिजन किया हुआ है, समानता दिखाई हुई है कि इसी प्रकार है जैसे कि, ठीक है, जहां पे आपको ये नजर आए कि इसी तरह जैसे कि जिस तरह, यानी कि कंपैरिजन जहां पे किया जाए वहां पे हमारा आंसर क्या आएगा, सादृश्यता मूलक तर्क हमारा आंसर आएगा, एनालॉजिकल हमारा आंसर आएगा। अब ये देखिए ये दिसंबर 2015 का क्वेश्चन पेपर है और इसके अंदर देखिए एक बार फिर से हमारा ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है कि निम्न निम्न दिए गए तर्क पर विचार कीजिए, शिक्षकों का रोजगार पूर्व परीक्षण बिल्कुल उचित है क्योंकि चिकित्सकों वास्तुकारों एवं अभियंताओं इस समय नियुक्त है को ऐसे परीक्षण का सामना करना पड़ता है। अब ये देखिए इन्होंने क्या कहा है कि शिक्षकों का भी टेस्ट होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि जो हमारे जो चिकित्सक है और वास्तुकार आर्टिस्ट है, उनको भी इनसे नियुक्त होने से पहले परीक्षण से गुजरना पड़ता है। तो यहाँ पे क्या है कि इन्होंने कंपैरिजन किया हुआ है, इनके अंदर समानता दिखाई गई है। तो यहाँ भी इसका आंसर क्या है दोस्तों, आंसर नंबर टू यहाँ पे दिया हुआ है, सादृश्यता मूलक इसका आंसर दिया हुआ है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है ना तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। और देखिए कितना कितना ईजी इसके अंदर एक ट्रिक है कि जहाँ पे समानता दिखाई जाए। और यही बात अगर हम पांचवी क्लास के बच्चे को बताएंगे कि जहाँ पे दो चीज़ों का कंपेरिजन किया जाए, समानता दिखाए, तो वो भी इसका आंसर बिल्कुल आसानी से दे देगा। तो इसलिए मैं कह रहा था दोस्तों आपको शुरू में कि दुनिया का सबसे आसान क्वेश्चन हमारे यूजीसी नेट के अंदर आता है। और अगर अब भी आप ये क्वेश्चन गलत करेंगे ना एग्जाम के अंदर तो तोड़ूंगा बहुत मैं तुम्हें, देख लेना, तोड़ूंगा बहुत। और जो भी दोस्त इस क्वेश्चन को राइट करके आएगा उसको मेरी तरफ से पाँच सौ रुपये इनाम मिलेगा। ये देखिए रख रखे हैं मैंने, पाँच सौ रुपये दूंगा मैं आपको, ठीक है। जिसका नेट जेआरएफ होगा मेरी तरफ से रुपए ले लेना आप, इनाम होगा मेरी तरफ से, ठीक है। तो ये यार गलत नहीं होना चाहिए, अपनी क्लास में जो भी हम क्वेश्चन करवाते हैं वो गलत नहीं होने चाहिए कभी भी, ठीक है। और आगे देखिए, आगे एक और क्वेश्चन है हमारा जून 2016 के अंदर। ये क्वेश्चन देखिए जून 2016 के अंदर क्या है, यह कल्पना करना कि इस अनंत अंतरिक्ष में पृथ्वी ही एक बसी हुई दुनिया है, ऐसा असंगत कथन है जैसा यह है कि बाजरे के खेत में केवल एक दाना उगेगा, ठीक है। यहाँ पे भी इन्होंने कंपैरिजन किया, क्या कंपैरिजन किया है कि अगर हम ये सोचे ना कि पूरे अंतरिक्ष के अंदर पृथ्वी ही ग्रह है हमारा, तो ये वैसा होगा जिस तरीके से हम मान के चले कि खेत के अंदर हमने बाजरा बोया और एक ही दाना उगे। तो यहाँ पे भी इन्होंने कंपैरिजन किया हुआ है। तो यहाँ पे भी इसका आंसर क्या है दोस्तों, आंसर नंबर फोर है, सादृश्यतात्मक इसका आंसर है। और अब देख लीजिए 2013 में, 14 में, 15 में, 16 में हर बार ये क्वेश्चन आया दोस्तों, हर बार हर एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन आया है। तो यहाँ पे इस तरह के अगर मैं मान लो आपको 20 क्वेश्चन में बता देता हूँ इस तरह के हर टॉपिक में, Logical Reasoning के अंदर, Research के अंदर, Teaching के अंदर, आईसीटी के अंदर अगर आपको बता दूं तो आप आप बताइए, खुद बताइए आपको कौन रोक सकता है ugc net जेआरएफ क्वालिफाई करने से, आपको कौन रोक सकता है, ठीक है। तो इसलिए मैं कहता हूं आप हमारी वीडियोस देखिए, और अगर आपको पूरा स्टडी मटेरियल चाहिए तो आप हमारी ऐप Nimi g net डाउनलोड कर सकते हैं, और बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए आप हमारा Paid Course भी ज्वाइन कर सकते हैं। Paid Course आपको हमारी ऐप के अंदर मिल जाएगा, या फिर आप हमें व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम, आगे यही क्वेश्चन किस तरह से रिपीट हुआ है हमारा। और ये देखिए ये 2017 का क्वेश्चन पेपर है, देख लीजिए आप, देख लीजिए हर साल ये क्वेश्चन आ रहा है। ये देखिए महिलाओं तथा पुरुषों की प्रजनन प्रजननात्मक क्रियाविधि अलग अलग हो सकती है, लेकिन किसी को भी दूसरे के सापेक्ष अधिक उत्कृष्ट अथवा उत्कृष्ट नहीं माना जा सकता। उसी तरह अब देखिए आगे ना उसके अंदर, उसी तरह जिस प्रकार किसी पक्षी के पंखों को मीन पक्षी के सापेक्ष उत्कृष्ट या उप उत्कृष्ट नहीं माना जा सकता। यहाँ पे क्या है, जो हमारे पक्षी है, पक्षियों का कंपैरिजन किसके साथ किया गया है, जो हमारे व्यक्ति है, महिलाएं हैं, उनके साथ कंपैरिजन यहाँ पे किया गया है। और जहां पे कंपैरिजन होगा वहां पे क्या आएगा हमारा सादृश्यता मूलक या सादृश्य परक आंसर आएगा। और इंग्लिश में इसको हम क्या कहेंगे, एनालॉजिकल इसका आंसर आएगा। यहाँ पे बता देता हूँ मैं आपको, ये देखिए ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 27, ये देखिए इसका आंसर नंबर 3 यहाँ पे इन्होंने दिया है, एनालॉजिक इसका आंसर दिया हुआ है। तो दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि किस तरह से हमारे डिट्टो कॉपी क्वेश्चन रिपीट होते हैं यार। आप अब तो आपको यकीन आ गया होगा ना कि डिट्टो कॉपी क्वेश्चन रिपीट होते हैं, और मैं आपको हर बार हर टॉपिक के अंदर दिखाता हूं। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे ना तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और कमेंट बॉक्स के अंदर आप जरूर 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 बताना कि क्या मुझे ऐसी आगे और भी वीडियोस बनानी चाहिए अलग अलग टॉपिक पे रिलेटेड। और देखिए ये देखिए आगे हमारा नवंबर 2017 का क्वेश्चन पेपर है। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि जैसे गिलास में बर्फ के पिघलते गोलों से गिलास का पानी उससे बाहर नहीं बहता, उसी प्रकार पिघलते हुए समुद्री हिमखंड से समुद्र का आयतन नहीं बढ़ता। यहाँ पे भी इन्होंने कंपैरिजन किसका किया हुआ है, गिलास में जो पानी होता है उसका कंपैरिजन हमारे समुद्र के साथ किया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे इसका आंसर क्या आएगा, सादृश्यता मूलक आंसर आएगा। देख लीजिए यार, यार देखिए क्या बात है यार, कितनी जबरदस्त क्लास है ना आज की। और अभी आपको और दिखाने वाला हूँ, आप बने रहिए मेरे साथ। बहुत से क्वेश्चन है यार, बहुत क्वेश्चन है, कितने क्वेश्चन मैं आपको दिखाऊं। और ये मैं आपको देखिए सभी क्वेश्चन यहाँ पे दिखा पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आप हमारे नोट्स ले सकते हैं हमारी ऐप के अंदर, और वहाँ पे हमने टॉपिक वाइज अलग अलग किए हुए हैं, Research के अलग, Teaching के अलग, सभी क्वेश्चन हमने अलग अलग किए हुए हैं। इससे आप बिल्कुल आसानी से अपना नेट और जेआरएफ क्वालिफाई कर सकते हैं। और इसमें मैं दिखाता हूँ हमारा 2018 के अंदर भी क्वेश्चन आया है, रुकिए इसके अंदर ये रहा, ये रहा, देखिए ये हमारा है 21 दिसंबर 2018 मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है। और इसके अंदर ये देखिए हमारा लक्ष्यहीन कंप्यूटर ऐसे कंप्यूटर की तरह है जिसमें कोई प्रोग्राम नहीं हो। ठीक है, ये देखिए लक्ष्यहीन व्यक्ति, सॉरी लक्ष्यहीन व्यक्ति ऐसे कंप्यूटर की तरह है जिसमें कोई प्रोग्राम नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कंपैरिजन किसका है, व्यक्ति का और कंप्यूटर का, यानी कि जिस व्यक्ति का कोई लक्ष्य नहीं होता वो किस कैसा होता है, ऐसे कंप्यूटर की तरह होता है जिसमें कोई प्रोग्राम नहीं होता। और यहाँ पे क्या आएगा हमारा आंसर नंबर 4 आएगा, सादृश्यता परक हमारा आंसर आएगा। ठीक है, और आपने देखा, आपने देखा ना ये हमारा क्वेश्चन कहाँ कहाँ पे रिपीट हुआ, 2012 में, 13 में, 14 में, 15 में, 16, 17 और 18 में भी ये रिपीट हुआ। हर साल आ रहा है यार ये क्वेश्चन, हर बार आ रहा है। तो भाई यार ये गलत नहीं होना चाहिए यार, तोड़ूंगा बहुत मैं तुम्हें अगर ये गलत हो गया ना तो अच्छी बात नहीं है भाई। हम्म, ये डिजिटल पिटाई है, कोई बुरा मत मान जाना। और एक आ, कह रहे थे कि सर आपको तो बोलने की तमीज़ नहीं है, हम तो भाई ऐसे ही बोलते बोलते हम। ये हमारा Nimi g net चैनल नहीं है, ये हमारा परिवार है। परिवार में हम कुटाई भी करते हैं, ठीक है, पैसे भी देते हैं, सारी चीज़ें देते हैं हम। चलिए आगे देखिए, आगे हमारा ये रहा क्वेश्चन, ये बहुत क्वेश्चन रिपीट हुए भाई। देखिए 21 दिसंबर 2018 शिफ्ट 2 के अंदर भी ये क्वेश्चन आया है और इसमें भी इन्होंने कहा कि यहाँ पे ये देखिए is a little like an, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे भी इन्होंने कंपैरिजन किया हुआ है, तो इसका आंसर भी यहाँ पे एनालॉजिकल आंसर आएगा, ठीक है। तो बहुत क्वेश्चन रिपीट हुए हैं यार, बहुत, कितने बताऊं मैं यार, कितने क्वेश्चन बताऊं, बहुत रिपीट हुए हैं। और अगर आपको रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन की वीडियो देखनी है तो वो भी आप देख सकते हैं। और ये देखिए, ये हमारा 20 जून 2019, अब 2019 की बात आ गई है, ठीक है, 2018 के बाद 2019 की बात आ गई है। इसके अंदर देखिए, a pilot without flight plane is like an artist without paint, यानी कि एक जो पायलट है अगर उसके पास हवाई जहाज ना हो तो वो किस तरह का होगा, वो उस आर्टिस्ट की तरह होगा जिसके पास पेंट ना हो। तो यहाँ भी क्या है, दोनों के अंदर समानता दिखाने की कोशिश की गई है। तो इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, हमारा आंसर ए आएगा, एनालॉजिकल इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। देख लीजिए यार कितने आसान क्वेश्चन आ रहे हैं, फिर भी अगर आप नहीं कर पा रहे तो वही इससे तो बुरी बात कोई हो ही नहीं सकती। तो चलिए आगे हम और देखते हैं। ये देखिए आगे फिर हमारा क्वेश्चन आ गया है, ये हमारा 21 जून मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है और इसके अंदर देखिए writing on paper is similar to writing on the board, यानी कि पेपर के ऊपर लिखना ये वैसा ही है जैसा हम किसी बोर्ड के ऊपर लिखते हैं। अब यहाँ पे भी सिमिलरिटी दिखाई गई है, दोनों के अंदर समानता दिखाने की कोशिश की गई है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या है, एनालॉजिकल आंसर हमारा आ गया, ठीक है। और ये देखिए अभी मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ कि 2020 के अंदर किस तरह से इसके अंदर मॉडिफिकेशन हुआ है, ये आपको दिखाता हूँ। और बहुत से क्वेश्चन है यार, बहुत से क्वेश्चन है हमारे इसके अंदर, आप देख लेना इनको अगर देखना चाहे तो। और अभी हम चलते हैं 2020 के अंदर चलते हैं। देखिए 2020 में इसका जो थोड़ा सा पैटर्न है वो किस तरह से बदला है, ये देखिए। इस इन्होंने यहाँ पे युगम दे दिए, मिलान करने दे दिए। पहले तो हम क्या करते थे कि सेना की टुकड़ी का कंपैरिजन किसके साथ करते थे, हीरे के साथ करते थे, समुद्र का पानी के गिलास से कंपैरिजन करते थे, उनके अंदर समानता देखते थे। अब इन्होंने यहाँ पे युगम दे दिए, ठीक है, कैटेगरी दे दी। अब इनमें हमें मैचिंग करना है। अब ये देखिए उल्लू है, उल्लू क्या करता है, उड़ान भरता है। और यहाँ पे देख लीजिए सादृश्यता जो युगम है उनका हमें सुम, सुमेल करना, उनको मैचिंग करनी है। उल्लू है, उल्लू उड़ान भरता है, तो इसका क्या आएगा, स्पर्श है, स्पर्श क्या है? रेंग रेंग के चलता है, ठीक है। आगे है घंटी है, घंटी से क्या है? टन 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 की आवाज आती है। तो इसी घंटी और टन टन के जैसा क्या हो सकता है? देखिए मेघ है, बादल है, बादल क्या है? वो गरजते हैं। घंटी टन टन की आवाज करती है, जो बादल है वो गरजते हैं। यानी कि ये दोनों के दोनों साउंड कर रहे हैं ना, घंटी है ये भी साउंड कर रही है और जो बादल है वो भी साउंड कर रहे हैं यहाँ पे। आगे हम बात करते हैं जैसे चाकू है, चाकू से हम क्या करते हैं? काटते हैं। और तलवार है, तलवार से क्या होता है? वध होता है, किसी की हत्या की जा सकती है। आगे कृषक है, किसान है, किसान क्या करते हैं? फसल उगाते हैं। इसी तरीके से जो दूध के किसान होते हैं वो क्या उत्पादन करते हैं? दूध का उत्पादन करते हैं। तो देखिए आप यहाँ पे किस तरह से थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो गया है, ठीक है। तो आप आपको ये पता होना चाहिए कि क्या चेंजेस हो रहे हैं। और आप जितनी भी बुक्स पढ़ेंगे ना, एक चीज मैं आपको बता देता हूँ कि Nimi g net चैनल आप सभी के लिए किस तरह से डिफरेंट है। देखिए जो आप बुक्स पढ़ेंगे, बुक्स के अंदर क्या है कि उन्होंने छः महीने पहले कोई बात लिख दी या फिर कोई बुक बना दी, एक साल पहले बना दी, तो वो बहुत ज़्यादा एनालिसिस नहीं कर पाते। हम क्या करते हैं कि नए पैटर्न के अनुसार नए एग्जाम जो हमारे आ रहे हैं उनको हम एनालिसिस करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से क्वेश्चन देखते हैं। हम केवल थ्योरी नहीं पढ़ाते, हम थ्योरी के साथ साथ क्वेश्चन भी करते हैं और क्वेश्चन देखते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन में मॉडिफिकेशन हुआ है, क्या हुआ है। आप हमारे जितने भी नोट्स पढ़ेंगे वो नोट्स अभी तक जितने भी हमने यूनिट कर लिया वो सभी नोट्स अपडेटेड नोट्स हैं। धीरे धीरे हम सभी नोट्स को अपडेट कर रहे हैं न्यू पैटर्न के अनुसार। तो हमें पैटर्न का भी पता होना चाहिए कि किस तरह से हमारे क्वेश्चन चेंज हुए हैं। और आगे मैं एक और क्वेश्चन आपको दिखाता हूं जो हमारा 2020 के अंदर ही आया है। तो हमें इन सभी क्वेश्चन को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये देखिए, अब दोबारा फिर ये आ गया, ये हमारा 30 सितंबर 2020 शिफ्ट सेकंड का पेपर है ये, ठीक है। और पहले वाला कौन सा था, पहले वाला भी मैं दिखा देता हूँ कौन सी, ये देखिए 1 अक्टूबर 2020 का था और ये हमारा है, ये अगला क्वेश्चन और मैं आपको दिखाता हूँ, रुकिए भाई, हाँ जी, ये सितंबर का पेपर है यहाँ पे, ये देखिए इसके अंदर भी हमें क्या करना है, आ, मिलान करने हैं, ठीक है, मैचिंग करनी है। इसके अंदर देखिए समाचार पत्र है, समाचार पत्र कहाँ से छपता है हमारा, प्रेस से छपता है। तो इसका मिलान क्या हुआ, ये देखिए कपड़ा है, कपड़ा कहाँ बनता है हमारा, मील के अंदर बनता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको मैचिंग करनी है। आगे है कुत्ता है, कुत्ता कहाँ पे रहता है, कुत्ता घर के अंदर रहता है, तो इसका क्या आएगा, चूहा, चूहा किसके अंदर रहता है, बिल के अंदर रहता है। आगे हमारा मुर्गी है, मुर्गी क्या देती है, चूजे देती है। और पान सॉरी गाय, गाय से क्या बनता है, बछड़ा बनता है, ठीक है। इसी तरीके से अंधेरा है, अंधेरे अंधेरा किसके द्वारा मिटता है? हमारा लैंप के द्वारा मिटता है। और इसी तरीके से प्यास है, प्यास किससे मिटती है? पानी पीने से मिटती है ना। तो देख लीजिए कितने आसान क्वेश्चन है यार हमारे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपका एनालॉजिकल रीजनिंग से एक क्वेश्चन आता है हमारा और ये एक क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। और यार सच बता रहा हूँ, अगर आपका ये गलत हो गया ना तो तोड़ूंगा बहुत मैं आपको, अगर ये गलत हो गया तो। और जिसका ये राइट होगा उसको ये देखिए, ये मेरे पास पाँच सौ रुपये ये मैं आपको दूंगा, ठीक है। और देखिए खैर रुपए वगैरह की तो बात मजाक की है, बट यही है दोस्तों, अगर आपका यूजीसी नेट क्लियर हो जाएगा, जेआरएफ हो जाएगा, तो यार उससे बड़ी बात क्या हो सकती है। वो पाँच सौ रुपये बहुत छोटी चीज़ हो जाती है। ये सारी मजाक की बातें हैं, कोई बात नहीं, आपको एंटरटेनमेंट करने के लिए कोई नहीं। मैं उम्मीद करता हूँ आपका ugc net JRF जरूर क्लियर होगा। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। आप अपने अपने विचार ज़रूर बताना दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी है। प्लस में दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारी ऐप Nimi g net डाउनलोड नहीं की है तो वो भी डाउनलोड कर लीजिए। और अगर आपने कोर्स बाय नहीं किया है हमारा तो वो कोर्स बाय कर लीजिए, आपका नेट और जेआरएफ क्लियर हो सकता है उससे, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से हमने नोट्स बनाए हुए हैं, वीडियोस बनाई हुई है, एड फ्री वीडियोस बनाई हुई है, बहुत अच्छे तरीके से हम आप उसमें स्टडी करवा रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much, bye bye.
दोस्तों अगर आपको नेट और जेआरएफ चाहिए तो हमारा पेड कोर्स जरूर ज्वाइन कीजिए। इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं, नंबर एक 2022 के न्यू अपडेटेड नोट्स देंगे। नंबर दो 2012 से लेकर 2020 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर Hindi-English में देंगे। नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेकर 2020 तक सभी शिफ्ट के यूनिट वाइज क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको यूनिट वाइज के अलावा आपको Sub Topic Wise क्वेश्चन भी देंगे। आज तक जैसे जो भी टाइप ऑफ Research से क्वेश्चन आ चुके हैं वो अलग है, हाइपोथेसिस के अलग है, टाइप ऑफ कम्युनिकेशन से जो भी क्वेश्चन आ चुके हैं वो अलग है, यानी कि Sub Topic Wise क्वेश्चन भी आपको मिलने वाले हैं। नंबर पांच पे दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट की एड फ्री वीडियोस देने वाले हैं। इसके अलावा भी आपको पेड कोर्स में बहुत कुछ मिलने वाला है। हम आपको मैथ और डीआई के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ये बताएंगे कि ऐसे कौन से क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम के अंदर रिपीट होते हैं। तो दोस्तों देर किस बात की, अभी ज्वाइन कीजिए हमारा पेड कोर्स, क्योंकि Nimi g net है तो जेआरएफ है।